Hello everyone, this is Pratibhan Aakpal and welcome to your own channel Nudgam Parshala. So today we are going to start our chapter 1st of Geography that is India Size Zone Location. So this chapter में हम पढ़ेंगे कि इंडिया का क्या साइस है, कितना एलिया है, इंडिया की क्या लोकेशन है और इस लोकेशन के कारण इंडिया को क्या के बनफिट सोते हैं. So let's start. So अगर हम बात करें इंडिया की लोकेशन की, तो जो फर्स पॉइंट है, हम इस पिक्चर के थूरू समझेंगे, तो फर्स पॉइंट में क्या बताया गया है, जो इंडिया है, वो आपका नॉर्दन हैमिस्फियर में लाइक करता है. Means, it is above the equator, जो हमारे imaginary lines होती है, जो equator imaginary line है, तो imaginary line जो equator है, उसके अबब ये लाइक करते हैं, हमारे इंडिया यह नहीं वहाँ, लोकेटेड है, और क्यूंकि लोकेटेड अपर साइट पे, that's why it is in the northern hemisphere. ठीक, तो northern hemisphere के अगर हम बात करें, तो latitudes के बीच में ही आपका 8 degree 4 minute north, और 37 degree 6 minute north, इनके बीच में लोकेटेड है, आपका जो इंडिया है, latitudes के मामले में, और अगर हम इसमें longitudes के बात करें, तो 68 degree 7 minute east, और आपका 97 degree 25 minute east, इसके बीच में लोकेटेड है, क्यूंकि इंडिया बहुत बड़ा country और हम चानते की measuring lines भी है, तो India measuring line जिसका नाम है Tropic of Cancer, इससे आपका जो हमारा India है, ये two parts में divided है, इंडिया के south में दो आपके C पढ़ते हैं, एक आपका Bay of Bengal है, next आपका Arabian C है, Bay of Bengal में आप अंजमाने निकोबायर आइलेंड्स देख सकते ही हाँ और आपका half size, यानि कि इंडिया का क्या size है, तो इंडिया का total अगर हम area के बात करें, तो 3.28 million square km इसका total area है, इंडिया का, जो की world के total 2.4% के equal है, area के according क्योंकि पूरा इतना हमारा इसका area है, इंडिया का, इसलिए वर्ट की 7th largest country है, पूरे world में in terms of line mass, means in terms of area, ठीके इसमें हम जैसे की पहले के slide हम अल्रेडी पढ़ चुके हैं कि अंडिमान निकोबार एलेंड जो है, और अरेबियान से यहां पे हैं, अगर हम इसके border के area के बात करें, तो 50,200 km इसका border का area है, ठीके, और coastline के बात करें, यानि कि यह जो आप देख रहे हो, कूरा coastline यह जो इतना दिया हुआ है यह आपका 7,000, ठीके, 7,516.6 km तक का, इसका coastline है, जो कि बहुत largest coastline है आपका Asia में, देखें, आप अगर बात करें कि इंडिया हमने देखा कि बहुत बड़ा country है, ठीके, बहुत बड़ी country है, तो इसमें जो आपका time difference है, time zone, वो भी आपका इसमें different हो जाता है, time का कैसे difference है कि देखो इतना बड़ा country है, तो आपका गुजरात से, और जो और नाचल प्रदेश है, इसमें जो आपका time difference है, वो आपका two hours का पड़ता है, इसलिए एक standard meridian जो है, यह आपका इसमें set की गई है, जिसकी वज़े से क्या हुआ, कि standard time हो गया, पूरे whole country है, पूरे country का एक standard time हो गया, यह जो आपका meridian हमने बात की है, standard meridian जो यह आपका गुजरती है, ठीक है, यह कहां से पास होती है, आपका मिर्जपूर से पास होती है, जो कि आपका उत्तर प्रदेश में है, नेक्स्ट वी हाब the advantages of India's location, अब इंडिया के जो इंडिया लोकेटेड है, ठीक है, उस हमने इसमें जैसे की last slide में पढ़ा, यह largest cost line है, अब cost line इतनी बड़ी है, तो उसमें क्या कि जादर से जादर शिप से यही से travel होके जाते हैं, यही से गुजर के जाते हैं, इंडिया ओशन से, लैंड रोड भी इसमें जो है important role play करती है, exchange होते हैं, इसमें हमारे ideas, ideas हैं, जानिया है, और Indian numeral system है, या फिर जो decibel system है, यह अलग-अलग parts में, वर्ल्ड के अलग-अलग parts में, आप वो सब्सक्राइब करने का माध्यम बना, एक medium बना, ठीक हैं, next we have the India's neighbors, अब इंडिया के कितनी neighbors हैं, नेबर से पहले हम इसमें देख लेते हैं कि इंडिया के कितनी आपकी states है, so इंडिया में 28 states हैं and 8 union territories हैं, इंडिया का जो border है, वो 9 countries से आप वो सकते होगी touch हो रहा है, वेखे पाकिस्तान है, आपका अफगानिस्तान, चाइना, नेप अब बांगलादेश, मयामार, भुटान, और अगर हम सौथ की बात करें, सौधन नेबर की बात करें, तो आपके 2 आइलेंड कंट्रीज हैं, जो की माल्दीज और श्री लंका है, श्री लंका इंडिया से इंडिया से इपरेट हो रहा है, वो एक पाक स्टेट से और है, जो क आपको वीडियो अच्छा लगा, श्राप्टर अच्छा लगा, तो इस वीडियो को लाइक करिए, जाज़ जादा शेयर कीजिए, और चैनल को सब्स्राइब करना ना हूले, थैंक यू सो मच,